हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप से भी स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल पे और फ्रेंड्स पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था परियावराड सनरच्छड के बारे में जो कि हमारे अंतर राश्टी सम्मेलन हुए थे उसकी बारे में हमने पढ़ा था बहुत सारे सम्मेलन पढ़े थे रियो प्लस 20 रियो प्लस 5 प्रत्थम प्रिथी सम्मेलन मौंट्रियर प्रोटोकॉल क्योटो प्रोटोकॉल यह सब हम पढ़ चुके हैं तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप पहले जाके वो तो सबसे पहले आता है परियावरर संदर्चड अधिनियम 1986 यहां अधिनियम जो है यह 1972 में जो हुआ था हमारा मौंट्रियल प्रोटोकॉल उसमें मानव परियावरर पर शंयुक्त राष्ट सम्मेलन की घोशडा को लागू करने के लिए पारित किया गया था और अधिनियम परियावरर संदर्चड अधिनियम यह 19 नमबर 1986 को लागू हुआ था और इसका प्रमुख उद्देश से क्या था तो परियावरर संदर्चड एवं सुधार के लिए योजना त्यार करना यह भारत का है यह सब हम भारत के बारे में पढ़ रहे हैं फिर आता है भारत की रच मिश्णोई आंदोलन washington हुआ था 15 सताब्धी में संदंद जम्भोजी द्वारा राज स्थान ने प्रारंप किया था एक संत थे जम्भोजी यह राजस्थान के रहने वाले थे और यह 15 शताबदी में ही विश्णोई आंदोलन सुरू कर दिये थे और इनके आंदोलन था क् की पेड होता है जिसे हम खेजडी कि खेजडी का पेड भी कहते हैं और वहां पे एक खेजडी गाउं भी है कजाई काफी मातरा में पानी निकलता है और राजस्थान के राजस्थान में ये पेड़ पाया जाता है और ये पेड़ जो है इससे question भी आते हैं हमारे सीटेट में तो ये सब सीटेट के लिए भी बहुत ही important है तो राजस्थान के खेजड़ी गाउं की अमरिता देव बिश्णोई ने खेजड़ी विरिक्षो को काटने से रोकने के लिए अपने प्राणों की आहुती दे दी थी देखिए सबसे पहले खेजड़ी वरिक्ष की रक्षा के लिए जो प्रयास किया था वो तो किया था संत जंभो जीने 15 ii सताब दी में ही किया था लेकिन बाद में अमर्यता देवी विशनोई ने खेजड़ी विछ्षो को काटने के लिए उन्हें ने बहुत ही प्रयास किया और ये प्रयास करते- करते उनके प्राण भी चले गया इसलिए इस आंधोलन का नाम उननके नाम पड़ा और विष्णोई आंधोलन इसका नाम पड़ा फिर आता है हमारा चिपको मॉमेंट जीुकि बहुत ही important है परिक्षा में इससे सवाल आते ही आते हैं तो चिप को आन्दोलन के प्रडेता कौन थे तो चिप को आन्दोलन के प्रडेता थे श्री चंडी प्रशाद भट और सुंद ждल लाल भागुडा दें अगर могут में दोनों आता है तो हम स्री चंडी प्रशाद भट जी के ही साथ जाएंगे क्योंकि इस अंदोलन के में प्रडेता वही थे उसके बाद अगर उप्सन में चंडी प्रशाद भट नहीं होता है फिर हम लगाएंगे सुंदरलाल बहुगुडा तो इसकी सुरुवात कब हुई इसकी सुरुवात हुई थी 1973 में उत्राखंड के चमॉली जीले के गोपेश और नामक गाउं में हुआ था आंदोलन करता जो थे उन्होंने क्या किया था तो विक्षो को काटने से रोकने के लिए क्योंकि उस ताइब विक्षो की कटाई हो रही थी हाला कि आज भी होती है तो विक्षो की कटाई को रोकने के लिए वो पेडों से चिपक जाते थे ताकि उसे कोई काट ना सके और इसी तरह उन्हेंने बहुत से प्रयास किये और रही बाद सुन्दर लाल बहुगुडा की तो टिहरी बाद आंदोलन जो था इसके में जनक माने जाते हैं सुन्दर बहुगुडा और अगर चिपको की बात करें तो इसके चंडी प्रिशाद भट माने जाएं चिपको मूवमेंट की ही तरह एक और अंदोलन था जिसका नाम है अपिकों आंदोलन और ये चिपकों आंदोलन के ही समान है और ये अगस्त 1983 में हुआ था और ये साउथ में हुआ था इसके प्रमुख नेता कौन थे तो स्रीप पांडू रंग हेंगड़े थी और इसका नारा या फिर श्लोगन की बात करें तो यह क्या था उलिसे बेलेशु मतु बलीशु इसका अर्थ होता है बचाओ बढ़ाओ और काम में लाओ बहुत ही अच्छा स्लोगन था यह फिर आता है हमारा नर्वदा बचाओ आंदूलन जिसका प्रारम हुआ था 1989 में और किस ने प्रारम ब किया था मेगा पांडेकर जी ने प्रारम किया था और इसके अन्य सहयोगी कौन थे तो अरुंधती राय थे बाबा आम्टे थे अनिल पटेल थे और नर्मदा बचाव अंदोलन का उद्देश क्या था तो नर्मदा नदी पर बांध बनाया जा रहा था जो कि बहुत देशिये बांध है और वो अब बन के तयार हो चुका है तो मेगा पार्टिकर जी का कहना था कि ये बांध बनने से जो उस छेतर में आसपास के लोकल लोग रहते हैं उनको इससे बहुत ही नुक्षान होगा और सही बात भी है क्योंकि बांध से फायदे भी होते हैं और नुक्षान भी होते हैं कोई भी चीज होती है उससे फायदे बाद में बन गया था और बन के तयार हो चुका है और लोग योज भी करते हैं तो फ्रेंड्स ये हो गए आज के वीडियो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब क कर दीजेगा और कमेंट में बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में